दिवंगत अभनेतरी श्रीदेवी की बेटी जानवी कपूर धड़क से टेब्यो कर रही है ये बात हम भी जानते हैं कि श्रीदेवी जानवी किस टेब्यो को लेकर कितनी एकसाइटेड थी और कितनी तैयारियां करवा रही थी पर ये तैयारी अभी की नहीं है बच्पन से तयारी करवा रही थी इतनी तयारी कि जानवी कपूर रोद स्कूल तक नहीं जाती थी क्या है ये कहानी चलिए बताते हैं नमस्कार में हूँ अबशीक स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर जानवी कपूर को फिल्म इंडस्ट्री फिल्हाल फ्यूचर का स्टार मानने लगी है वो फिल्म धड़क से सिनिमा की दुनिया में कदम रख रही है जानवी से धड़क उनके बच्पन उनके शक्सियत और माश्री देवी को लेकर कई खास बाते हैं और इनी बातों की बीच जानवी कपूर ने खुद अपने एक्टिंग के कीड़े के बारे में बताया और बताया कि किस तरीके से वो स्कूल नहीं जाती थी जानवी कहती है कि शायद बच्पन से ही मेरे जहन में कीड़ा था और ये कीड़ा एक्टिंग का था मैं घर में डांस करती रहती थी माने मेरे बहुत सारे वीडियो शूट की ये जो unlocking जाने के बाद मुझे देखने को मिले बजबन से फिल्मों के तिवानगी रही थी मा पापा के साथ मैंने सेट्स पर बहुत वक्त गुजारा घर में फिल्मों की बाते होती थी अलंकि मुझे बीच में लगा कि और कोई विकल्प देखना चाहिए मेरी रूची, आर्ट, हिस्ट्री और फैशन में भी थी लेकिन मैं जब एक्टिंग कोर्स के लिए लॉस एंजलोस कई तो तैय किया कि मैं यही कर सकती हूँ और मैं यही करूंगी वही पर उन्हें पढ़ाई के बारे में बात करते हुए कहा कि मैंने बारवी तक इंटरनेशनल बोर्ड में पढ़ाई की लेकिन मेरी अटेंडेंस सिर्फ 30% थी क्योंकि मैं ममी पापा के साथ शूटिंग में जाता रहती थी मैं स्कूल बहुत कम जाती थी दुनिया घूमते हुए ममी पापा के साथ रहकर मैंने बहुत कुछ सीखा वही मेरी असल एजूकेशन थी इतिहास और अंग्रेजी में खास देल्चस्पी थी मैं कविताय भी लिखती हूँ तो इस तरीके से जानवी कपूर ने बताया कि वो स्कूल नहीं जाती थी इतना कम जाती थी कि सिर्फ 30% अटेंडेंस होती थी जानवी कपूर की वहीं पर श्रीदेवी भी बच्पन से सिर्फ जानवी को इनी चीजों के लिए तयार कर रहे थी और यही कारण है कि फिल्म धड़क का जब से टीजर, ट्रेलर और गाने आये हैं तब से लोग इस फिल्म का इंतजार और भी भी सबरी से करने लगे हैं बहराल आपको बताते चलें कि जानवी कपूर इशान खटर की यह फिल्म 20 चुलाई को रिलीस होने वाली है फिलाल इस वीडियो में इतना है